नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है चमतकारी तोटके मिचा हम आपको चमतकारी तोटके असरदार तोटके चमतकारी समाधानों के बारे में बताते हैं आपकी राशी से जुड़े आपके गुण तथा वेल्थ टिप्स के बारे में बताते हैं दोस्तों आज हम आपको बता रहे हैं नास्रे दमस की 2017 की भविश्यमाणी जिसे सुनकर आप चौँप जाएगे। जी हां दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे नास्रे दमस की 2017 की भविश्यमाणी तो दोस्तों जुड़े रहें चमतकारी टोटके के साथ नास्रे दमस पर शोध करने वाले शोध करता उनकी सेंचुरी आदी पुस्तकों में से प्रतेक वर्ष की भविश्यमाणिया निकाल कर लोगों की सामने प्रस्तुत कर देते हैं पिछले वर्ष भी हमने आपको 2016 की नास्रे दमस की भविश्यमाणिया प्रस्तुत की थी इस बार हम आपको अपने इस चमतकारी टोटके चैनल के माध्यम से नास्ट दमस की 2017 वर्ष की भविशमाणिया बताएंगे नास्ट दमस ने भारत के लिए क्या कहा है तो आईए दोस्तों जानते हैं वो भविशमाणिया जो नास्ट दमस ने भारत के बारे में कही है पहली भविशमाणिया नास्ट दमस के अनुसार वर्ष 2017 रूस के लिए काफी खास होने वाला है इस साल में रूस एवं यूकरेन एक विशेश समझोते की और बढ़ेंगे दस्तावेजों के माध्यम से हाथ मिलाएंगे दो देशों के इस फैसले को अमेरिका अस्विकार करेगा लेकिन अन्य यूरोपिये देशों का इसे समर्थन हासिल होगा दोस्तों दूसरी भविशमाणी के ओर चलते हैं वर्ष 2016 चीन के लिए उतार चड़ा वाला रहा जहां भारत की ओर से उसे काफी निंदा हासिल हुई वहीं अमेरिका ने भी कुछ खास सराहना नहीं की शायद इसी के चलते वर्ष 2017 में चीन अपने देश के हित में एक बड़ी तस्वीर उजागर करेगा विश्व प्रसित सम्मेलन ब्रिक्स में चीन का छंडा सबसे अधित चपकेगा ऐसी भविश्वाणी की है नास्टे दमस ने तो संभव है कि वर्ष 2017 चीन के लिए बेहत खास होने वाला है तीसरी भविश्वाणी लेटिन अमेरिका में क्या चल रहा है इससे आप सभी परिचित हैं अपने खुद के मसले ही सुलजाता ये भूभाग वर्ष 2017 में कुछ विशेश कदम उठाने वाला है लेकिन इसका लाभ केवल और केवल लेटिन अमेरिका के हित में ही होगा चौथी भविश्वाणी नास्ट्रदमस ने इटली के बारे में अपनी भविश्वाणियों की किताब में कई खौफनाग भविश्वाणियां की है उनमें से अधिकतर तो सच हो गई है इस बार भी इटली के लिए बुरी खबर है इटली को भारी आर्थिक परेशानियों का सामना करना होगा जिससे उभरने में उसे सालों लग जाएंगे बीते दो सालों में वैसे भी इटली रिड संबंधी परेशानियों से जूझी रहा है और समस्याएं जस की तस बनी हुई है पांचवी भविश्वाणी जो लोग डिजिटल दुनिया की थोड़ी भी जानकारी रखते हैं वे क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में जानते हैं कंप्यूटर की दुनिया की देन कही जा सकती है क्लाउड कंप्यूटिंग लेकिन नास्रदमस की एक भविश्वाणी के नुसार क्लाउट कम्प्यूटिंग जैसी चीज को वर्ष 2017 में खत्रा है छटी भविश्वाणी नास्रदमस की विभिन भविश्वाणियों में युद्ध और अकाल का जिक्र सामाने पाया गया है जिन में से एक वर्ष 2017 से भी जुड़ी है लेकिन ये युद्ध अन लड़ाईयों से कुछ अलग होगा ये युद्ध ग्लोबल वार्मिंग से जुड़ा होगा लेकिन ये युद्ध किसके बीच होगा इस पर शोध करता फिलहाल गहराई से शोध कर रहे हैं साथवी भविश्वाणी सूरे की किरणों से उजा पाने का तरीका है सोलर पावर नास्र दमस की एक भविश्वाणी के अनुसार वर्ष 2017 में लोग सूरे पर काफी अधिक निर्भर हो जाएंगे और शोध गरताओं के अनुसार भविश्वाणी का इशारा सोलर पावर की ओर ही है आठवी भविश्वाणी दोस्तों अब हम आपको उस भविश्वाणी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका संबंध भारत से हैं भारत की संदर्व में कहा गया है कि जो कभी सपने में भी संभव नहीं हो सका वो शायद वर्ष 2017 में हो जाएगा नास्रदमस की वर्ष 2017 से जुड़ी भविश्वाणी कहती है कि भारत 2017 का ये वर्ष सालों साल याद रखेगा इस वर्ष कुछ ऐसा खास होगा जो भारतियों को दुनिया के सामने बड़े स्तर पर ले आएगा इसके बाद नास्रदमस ने जो कहा उसे जानकर आपके होश उड़ जाएगे ये तो आप सभी जानते हैं कि नास्रदमस ने अपनी भविश्वाणीों में भारतिय सत्ता की बात कही है जिसके अनुसार नरेंद्र मोदी एक बहतरीन सत्ताधारी साबित होंगे लेकिन एक अगली भविश्वाणी के अनुसार नरेंद्र मोदी भारतिय सत्ता सम्हालने के बाद अगले 12 सालों तक देश के हित में कारे करेंगे जी हाँ वर्ष 2026 तक मोदी सरकार भारत पर राज करेंगी याने की मोदी जी का प्रधानमंतरी काल काफी लंबा होने वाला है तो दोस्तों ये थी नास्रे दमस की 2017 की कुछ भविश्वाणिया हम आशा करते हैं कि इन्हें सुनकर आप अवश्य चौक गए होंगे दोस्तों आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूले तथा आप हमारे इस चैनल चमतकारी तोटके को अपने दोस्तों और परिवार जनों के साथ शेर भी कर सकते हैं तो दोस्तों जुड़े रहिए चमतकारी तोटके के साथ